नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम 2500 वीए के इन्वर्टर के ऊपर कितनी बैटरी लगा सकते हैं या 2500 वीए का जो इन्वर्टर होता है उसके लिए कितनी बैटरियों की आवश्यकता होती है। तो जो बैटरियाँ होती है टोटली वो इन्वर्टर के ऊपर ही डिपेंड होती है कि वो जो इन्वर्टर है वो कितनी वोल्ट को सपोर्ट करता है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि आपका इन्वर्टर 2500 वीए का है और 24 वोल्ट का है, तो आपको उसके ऊपर मिनिमम दो बैटरियाँ सीरीज में लगानी पड़ेगी। इसी तरह अगर आप ज़्यादा बड़ा इन्वर्टर लेते हैं जिसमें तीन बैटरियाँ लगती है, यानी कि 36 वोल्ट का इन्वर्टर है तो उसमें तीन बैटरियाँ लगेंगी और वो तीनों की तीनों सीरीज़ में लगेंगी, लेकिन आपकी जो कैपेसिटी है वो 2500 वीए ही रहती है। हालांकि मार्केट में आपको 2500 वीए वाले इन्वर्टर चार बैटरी के साथ में देखने को मिल जाते हैं। और अगर आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप की आवश्यकता है तभी आप ज़्यादा बैटरियों वाला सोलर इन्वर्टर या नॉर्मल इन्वर्टर खरीदें, क्योंकि अगर आपको ज़्यादा बैकअप की ज़रूरत नहीं है तो ज़्यादा बड़ा इन्वर्टर या ज़्यादा बैटरियों वाला इन्वर्टर खरीदने का आपको कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। तो यहाँ पे जो 24 वोल्ट का होगा यानी कि दो बैटरियों वाला होगा वो आपको शायद नॉर्मल इन्वर्टर ही मिलेगा ज़्यादातर, क्योंकि इसमें जो चार्जिंग सिस्टम होता है वो सिर्फ ग्रिड से ही चार्ज होता है। तो माइक्रोटेक के जंबो सीरीज़ के अंदर ही आपको 2500 वीए का और डबल बैटरी का इन्वर्टर देखने को मिल जाता है, जो कि हाई कैपेसिटी लोड को चला सकता है, जिसके बारे में मैंने कई वीडियोज़ में आपको पहले भी बताया है, जो कि डबल बैटरी का इन्वर्टर है। और अगर आप इस इन्वर्टर को लेकर सोलर इन्वर्टर बनाना चाहते हैं तो MPPT solar charge controller लगाकर अपने पैसे की बचत कर सकते हैं। अगर आप एक MPPT solar charge controller वाला पीसीयू लेते हैं तो उसकी कीमत एक normal inverter plus solar charge controller की कीमत से कहीं ज़्यादा होती है। तो जो माइक्रोटेक कंपनी का ये इन्वर्टर है 2500 वीए का, ये आपको लगभग 10 से बारह हज़ार रुपये मिल जाता है। और इसके ऊपर आप इतना ही बारह हज़ार रुपये के करीब MPPT solar charge controller लगाकर इसे सोलर इन्वर्टर की तरह चला सकते हैं, जो कि टोटल कॉस्ट आपकी 20 से पच्चीस हज़ार होगी, जिसमें आपको MPPT solar charge controller मिलता है। वहीं बात करें अगर आप PWM solar charge controller के साथ में 2500 वीए का लेते हैं इन्वर्टर, जो कि चार बैटरियों होगा, ये मैं एप्रो कंपनी के बारे में बता रहा हूँ। इनके अंदर एक मॉडल है 2750A, जो कि 2500 वीए कैपेसिटी के साथ में आता है, जिसके ऊपर आपको चार बैटरियाँ लगानी पड़ती है और इसके अंदर आपको PWM solar charge controller देखने को मिलता है। तो इसकी जो कॉस्ट है वो लगभग पंद्रह से बीस हज़ार रुपये है और इतने रुपये में आपको सिर्फ PWM solar charge controller ही मिलता है और इसमें बैटरियाँ भी आपको ज़्यादा लगानी पड़ती है। अगर बैटरियों के मामले में आप अपनी पैसों की बचत करना चाहते हैं तो माइक्रोटेक कंपनी का जो जंबो सीरीज़ का इन्वर्टर है वो आप खरीद सकते हैं, जिसके ऊपर आपको दो बैटरियाँ लगानी पड़ती है और MPPT solar charge controller लगाकर आप अपना कम बजट में ही एक ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम तैयार कर सकते हैं। अब लोगों की ज़रूरत दो बैटरी से पूरी नहीं होती है तो वो तीन बैटरियों वाला भी खरीद सकते हैं, जो कि लूमिनियस सीरीज़ में आपको मिलता है। क्रूज सीरीज़ के अंदर 2500 वीए का है, तीन बैटरियाँ आपको इसके ऊपर लगानी पड़ती है।
हालांकि जो जंबो सीरीज़ का है माइक्रोटेक का, उसके ऊपर आप दो के बजाय चार भी लगा सकते हैं, लेकिन आपको फिर उस कंडीशन में सोलर पैनल का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि जो चार बैटरियां हैं वो इन्वर्टर से चार्ज होने में बहुत ज़्यादा समय ले लेगी। तो इस कंडीशन में अगर आप सोलर चार्ज कंट्रोलर लगाकर सोलर पैनल लगाते हैं तो माइक्रोटेक कंपनी के जंबो सीरीज के ऊपर जो दो बैटरियां लगती है उसकी जगह आप चार भी लगा सकते हैं, लेकिन जो कॉस्ट है वो ज़्यादा हो जाती है इस मामले में। तो अगर आपको ज़्यादा देर लोड चलाना है तो आप ज़्यादा बैटरियों वाला ही खरीद लीजिए जो कि लुमिनस के अंदर आपको मिलता है। अगर आपको सोलर पैनल का इस्तेमाल नहीं करना है तो luminous cruze जो है इसके ऊपर आप तीन बैटरियाँ लगा सकते हैं। और बहुत सारी कंपनियां जिसमें 2500 वीए कैपेसिटी का जो इन्वर्टर है वो आपको तीन से चार बैटरियों में देखने को मिलता है, लेकिन जो 2500 वीए कैपेसिटी का इन्वर्टर होता है वो आपको दो बैटरियों के साथ में बहुत कम कंपनियों में देखने को मिलेगा। आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दो हज़ार वी ए, दो हज़ार वी ए से ऊपर के जितने भी इन्वर्टर होंगे वो आपको ऑलमोस्ट सभी दो तीन चार ऐसे ज़्यादा बैटरियों के साथ में ही मिलेंगे, क्योंकि ये हाई लोड को चलाने के लिए होते हैं। आप जंबो सीरीज़ के इन्वर्टर के ऊपर एक टन का फाइव स्टार इन्वर्टर एसी आराम से चला सकते हैं, तो आप सोच सकते हैं कि कितना हैवी अप्लायंस होता है एयर कंडीशनर, तो उसे भी आप चला सकते हैं। तो इसके लिए दो बैटरियों से आपका काम चल जाता है। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड होता है कि आपको कितना बैकअप चाहिए और आपका बजट कितना है। अगर आपका बजट कम है तो आप दो बैटरियों का सिस्टम भी ले सकते हैं, जिससे कि आपका जो लोड है वो तो उतना ही चलेगा, लेकिन आपकी बैटरियों में जो पैसे की बचत है वो हो जाती है। तो अगर आपको कम बैटरी लगानी है तो आपके यहाँ पे बिजली ज़्यादा देर आनी चाहिए, यानी कि आपको बैकअप का जो इस्तेमाल है वो थोड़े ही समय के लिए करना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपका डबल बैटरी का सिस्टम है और उसके ऊपर आप 800 वोल्ट तक का लोड चलाते हैं तो आपको तीन घंटे का ही बैकअप मिलेगा। तो, तो अगर आपको डेढ़ किलो वोल्ट तक का लोड चलाना है सिर्फ डेढ़ या दो घंटे तक, तो आपके लिए डबल बैटरी का इन्वर्टर सही रहेगा। अदरवाइज आपको तीन या चार बैटरियों वाला इन्वर्टर खरीदना पड़ेगा। तो उम्मीद है आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा कि पच्चीस सौ वी ए के इन्वर्टर के ऊपर कितनी बैटरियां लगती है। तो बैटरियां आप दो से लेकर चार तक लगा सकते हैं और पैरेलली आप और भी बढ़ा सकते हैं। तो अगर और किसी इन्वर्टर या इसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सवाल लिखें, और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।